तो आपने जब स्टार्ट किया था क्या स्ट्रगलिंग टाइम था आपका, आपका स्ट्रगलिंग बैकग्राउंड क्या था, वो थोड़ा सा हमें बता दीजिए।
हर कोई यूट्यूबर जीरो से स्टार्ट करता है, तो मैंने भी जीरो से स्टार्ट किया था और मेरे पास तो थ्री जी फोन था, दस हज़ार रुपये का फ़ोन था।
क्या वो सारी चीजें जो एक लैपटॉप पीसी से आप करते होंगे वो सारी चीजें क्या मोबाइल से एक नया यूट्यूबर कर सकता है? अगर कर सकता है तो किस तरह से पॉसिबल है?
मोबाइल से आप इजीली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आप मोबाइल से अच्छा शूट कर सकते हैं, एडिट भी मोबाइल से कर सकते हैं, बहुत सारी एप्लीकेशन है। बाकी मोबाइल से आप बहुत अच्छा चैनल खड़ा कर सकते हैं, बस आपकी प्लानिंग बढ़िया होनी चाहिए और आपका डेडिकेशन बहुत कमाल का होना चाहिए।
तो 98% यूट्यूबर्स क्यों आपके ख्याल में फेल हो जाते हैं? उनके कोई दो तीन रीजंस आप बताना चाहेंगे?
देखिए, अगर वन परसेंट यूट्यूबर भी सक्सेस होते हैं तो ये काफी बड़ा नंबर है, क्योंकि आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करोगे वहां भी वन परसेंट टू परसेंट ही लोग सक्सेस हो पाते हैं।
Assalam O Alikum, welcome to KM podcast. आज हमारे साथ जो गेस्ट आए हैं podcast में वो पाकिस्तान से नहीं है। मैंने यहाँ पर इनवाइट किया है इंडिया से एक टेक यूट्यूबर को जो कि काफी सालों से यूट्यूब सिखा रहे हैं और आज आपको उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। उनकी जर्नी के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ हम ये भी सीखेंगे कि कैसे हम एक नए यूट्यूब चैनल को ग्रो कर सकते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं technical yogi Yogi Yogendra sir. Thank you so much sir, आपने हमें टाइम दिया यहाँ पर आने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you so much Kashif भाई कि <laughs> ये आपकी वजह से एक पहला इंटरनेशनल हमारा कोलैब हो रहा है और मुझे बड़ा अच्छा लगता है। और मैं काफ़ी दिन से सोच भी रहा था, पाकिस्तान के काफ़ी यूट्यूबर्स को मैं भी फॉलो करता हूँ, तो बस <laughs> ये अपना पहला है, तो फिर आगे जाके और भी कोलैब्स करेंगे हम।
हम्म
और बहुत बहुत thank you कि आपके चैनल पे आपने मुझे जगह दिया।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आपने टाइम भी दिया हमें और मैं जान सकता हूँ कि टाइम जो है वो आपके लिए भी कितना इंपॉर्टेंट है। थैंक यू सो मच. और मैं जो है वो आपसे क्वेश्चनिंग का आगाज़ करता हूँ। ऑडियंस को मैं थोड़ा सा पहले से बैकग्राउंड दे दूँ कि योगी भाई जो है वो तकरीबन छः से सात साल हो चुके हैं, इससे ज़ायद ही हो चुके हैं कि वो यूट्यूब पे सिखा रहे हैं कि आप किस तरह से यूट्यूब चैनल ग्रो कर सकते हैं। इनके चैनल का आपको मैंने मेंशन भी कर दिया होगा क्योंकि पाकिस्तान से कुछ लोग आपको अगर नहीं जानते तो वो लोग भी जाके विजिट भी कर लीजिएगा। और अभी जो है हम लोग सीखते हैं। योगी भाई, सबसे पहले जो है वो आप मुझे अपना इंट्रोडक्शन दे दीजिए इस लिहाज से कि आपका बैकग्राउंड जो है वो क्या था जब आपने यूट्यूब पे स्टार्ट किया, क्योंकि अक्सर यूट्यूबर्स जो है वो कह लें कि हम लोग एक नॉर्मल घरानों से आए हैं। तो आपने जब स्टार्ट किया था क्या स्ट्रगलिंग टाइम था आपका, आपका स्ट्रगलिंग बैकग्राउंड क्या था, वो थोड़ा सा हमें बता दीजिए।
तो काशिफ भाई, मैं भी आ, मतलब मिडिल क्लास भी नहीं कह सकता, मैं बहुत पुअर क्लास फैमिली से बिलोंग करता था।
हम्म
और वैसे एजुकेशन में हम लोग मतलब पूरी फैमिली हमारी एजुकेशन के प्रति बहुत डेडिकेटेड थी। हालांकि मेरे पिताजी भी काफ़ी पढ़े लिखे और टीचर थे और मुझे भी पढ़ने का बहुत शौक था, तो पढ़ाई मैंने काफ़ी की, हालांकि डिस्टेंस लर्निंग से की। और मेरी जो हाईएस्ट एजुकेशन रही है वो जर्नलिज्म से रही है। मैंने जर्नलिज्म मास कम्युनिकेशन किया था। यूट्यूब से पहले मैं एक टीवी चैनल पर काम किया करता था, वहाँ पर मैं एंकर था, मेरा खुद का शो वगैरह बनाता था। और दो हज़ार सोलह में मैंने वो जॉब रिजाइन कर दी थी अपने स्वाभिमान के चलते, क्योंकि मैंने नाइनटीन ईयर थिएटर किया है और थिएटर का जो आर्टिस्ट होता है वो थोड़ा खुल के काम करना चाहता है, थोड़ा स्वतंत्र रहना चाहता है, तो वहां पे थोड़ा स्वाभिमान आड़े आ रहा था, तो मैंने जर्नलिज्म छोड़ के स्टार्ट किया। जी
जब आपने जॉब को रिजाइन किया तो क्या उस टाइम आपके हालात इस तरह के थे कि मतलब आप जॉब रिजाइन कर दिया, कोई आपको वो नहीं था कि यार कोई इशू ना बन जाए, फैमिली को भी देखना है, सारी चीज़ें?
नहीं, वो तो एक बहुत बड़ी रिस्क थी और मुझे लगता है कि लाइफ में take more risk get more money, तो मैंने रिस्क ले लिया उस टाइम।
हम्म
और मेरी एज थी उस टाइम, तो उस एज में मैं रिस्क ले सकता था और मेरे पास थोड़ी बहुत सेविंग थी कि मैं 5-6 महीने अपनी फैमिली का खर्चा भी चला सकता था, क्योंकि घर में मैं बड़ा हूँ, मेरे पिताजी बचपन में एक्सपायर हो गए थे, तो फैमिली का खर्चा भी मुझे चलाना था। और बस वो रिस्क ली मैंने और फिर यूट्यूब आ गया और मैंने वहाँ स्टार्ट।
हम्म मतलब यह है कि रिस्क लें लेकिन कैलकुलेटेड रिस्क लें, ऐसा ही है ना कि मतलब थोड़ा सा अपना बैकग्राउंड भी देख के सारी चीज़ों को देख के रिस्क लें।
हाँ देखिए, रिस्क जब ले आप, ऐसा नहीं कि आपको तैरना नहीं आता और आप नदी में कूद गए, ऐसा नहीं।
हम्म
अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी है और आपको कॉन्फिडेंस है कि आप खुद का कुछ कर सकते हैं और थोड़ा सा स्वाभिमान है और आपको ये भी पता है कि आप किसी भी कंडीशन में गिव अप नहीं करेंगे, तभी आप रिस्क लें।
हम्म
अगर आप बिना सोचे समझे रिस्क लेंगे तो फिर डूब जाएंगे।
ठीक है योगी भाई, बिल्कुल मैं आपकी बात समझ गया। अच्छा मुझे ये बताएं कि आपको जब यूट्यूब का नहीं पता था तो आपको किसने गाइड किया था यूट्यूब के बारे में? आपने स्टार्ट कैसे किया था, कहाँ से आपने ये सीखा कि यूट्यूब होता है, इस पे वीडियोस डालते हैं, तो इस बारे में आप थोड़ा सा हमें जो है ना वो बताएं।
तो यूट्यूब का इसलिए नहीं पता था कि जैसे मैंने बताया कि हम लोग पुअर फैमिली से हैं, तो हमारे पास कोई बढ़िया फ़ोन वगैरह कभी थे नहीं।
हम्म
एक थ्री जी फ़ोन था, उसमें हम लोग बस कॉलिंग के लिए कभी-कभी बात किया करते थे और अपने जर्नलिज्म में काम किया करता था। 2016 में एक दोस्त था मेरा, वो अभी गवर्नमेंट टीचर बन गया है, उसका यूट्यूब चैनल था। उसने मुझे बताया कि भाई ये एक ऐप होती है और इसमें ऐसे ऐसे वीडियो आते हैं। तो मैं सडनली मेरा जो मुँह से एक वर्ड निकला कि भाई ये लाल वाली ऐप तो मेरे भी मोबाइल में है, बट इसमें होता क्या यार ये मुझे नहीं पता। तो वो हंसने लगा पहले तो, फिर उसने मेरे को बताया कि देख मेरे वीडियो, जब उसके वीडियो मैंने देखे तो मैंने पूछा यार तेरे वीडियोस में कैसे गए, तू कैसे रिकॉर्ड करता है।
हम्म हम्म
उसने फिर मेरे को थोड़ा सा गाइड किया 2-3 दिन और फिर मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट।
हम्म हमने देखा आपकी जो पास्ट में आपने थिएटर जो किया है उसकी भी आपने काफ़ी वीडियोस वहाँ पे डाली हुई हैं, कॉमेडी से रिलेटेड भी आपकी वीडियोस हैं, एक चैनल मैंने देखा था उस पर अवेलेबल हैं। तो आपने वहाँ से जर्नी स्टार्ट की और अब माशाल्लाह से आप यूट्यूब के ऑफिशियल जो है वो वीडियो कंट्रीब्यूटर भी हैं और काफ़ी आप लोगों को सिखा भी रहे हैं। तो मुझे थोड़ा सा ये बताइएगा कि ये जो आपकी कंसिस्टेंसी है, जो मैं देखता हूँ कि आप डेली वीडियोस डालते हैं और आपकी कंसिस्टेंसी ब्रेक नहीं होती, इसके पीछे क्या राज है कि आज की नौजवान नस्ल तो इतनी कंसिस्टेंट नहीं है, मुझ समेत बाकी यूट्यूबर्स भी इतने कंसिस्टेंट नहीं है जितने आप हैं, तो आप हमें क्या गाइड करना चाहेंगे कि किस तरह से कंसिस्टेंट रहा जा सकता है?
तो देखिए, technical yogi को मैं पिछले 7 साल से रन कर रहा हूँ कंटिन्यू और कभी भी छुट्टी मैंने नहीं किया है।
हम्म
इसके अलावा और भी बहुत सारे मल्टीपल चैनल्स है, कुछ ऐसे चैनल्स हैं जिनके बारे में लोगों को पता भी नहीं है, मैं वैसे चैनल्स भी चलाता हूँ और कुछ चैनल्स के बारे में लोगों को पता है, लेकिन सारे मल्टीपल चैनल्स पे मेरी कंसिस्टेंसी कभी ब्रेक हुई नहीं है। उसका रीजन यही है कि मैं यूट्यूब को एज ए जॉब की तरह लेता हूँ और मेरे लिए फर्स्ट प्रायोरिटी रहता है और मैं हमेशा बहुत ज़्यादा ट्रैवल भी करता हूँ, जैसा कि आप जानते हो।
हम्म
तो मैं जैसे घर पे अगर 10 दिन भी रहता हूँ तो 10 दिन में मल्टीपल शूट करता हूँ और फिर बाद में उन वीडियोस को शेड्यूल करता रहता हूँ। हालांकि आज तो मेरे पास टीम है, लेकिन जब मैं अकेला था तब भी, भी मेरे को याद है जब मेरा शादी हुआ था तभी भी मैंने करीब 45 के आसपास वीडियो शेड्यूल कर दी थी एक साथ, और वहां मुझे फिर बहुत कॉन्फिडेंस आ गया था कि हाँ मैं कर सकता हूँ। आज की डेट की बात करें तो कई बार ऐसा भी होता है कि सौ, सौ वीडियो हमारे पास एडवांस में पड़ी रहती है, इवन 50 वीडियो तो हमेशा एडवांस में बनी रखी रहती है।
पचास वीडियोस।
तो मैं दो तरीके से काम करता हूँ, हाँ हमेशा रहती है। आज भी पूछोगे तो 50 प्लस वीडियो हमारे पास अभी भी रखी हुई है। तो हम लोग क्या करते हैं, जो ऐसी वीडियोज होती हैं जो एक तरीके से एवरग्रीन वीडियोज है, वो हम स्टॉक में बना बना के मल्टीपल रख लेते हैं और अपडेट वाली वीडियो हम तुरंत तुरंत बनाते रहते हैं।
हम्म। हम्म, बिल्कुल मैं समझ गया आपकी बात, बिल्कुल आपका पॉइंट जो है वो आ गया।
तो इस
योगी भाई, जैसे आप 50 वीडियोस का कह रहे हैं तो एक नया यूट्यूब चैनल है, आ, क्या उसको भी इसी तरह से ग्रो करने के लिए 50 वीडियोस बनानी पड़ेंगी, या क्या आप एडवाइस देना चाहेंगे पाकिस्तान से भी, इंडिया से भी, जितने भी यूट्यूब चैनल्स हैं जो नए लड़के काम कर रहे हैं या नए अभी 2024 में 2024 के अंदर जो है वो स्टार्ट करेंगे, तो यूट्यूब चैनल कैसे ग्रो कर सकते हैं, क्या आपकी टिप्स रहेंगी, क्या एडवाइस रहेंगी नए यूट्यूबर्स को?
देखिए, मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं और यही पूछते हैं कि सर आप हमें भी बता दो यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। तो मैं उनको एक ही बात बोलता हूँ, यूट्यूब चैनल आप पाँच मिनट में बना सकते हो, कोई बड़ा काम नहीं है। सबसे पहले आप ये देखो कि यूट्यूब का वीडियो कैसे बनाएं और वीडियो बनाने पे थोड़ा दिमाग लगाओ। जब आपके पास 20-25 वीडियो बन जाए तभी आप चैनल स्टार्ट करो, ताकि आपकी एक अच्छी शुरुआत हो सके। लेकिन लोग वीडियो बनाने का नहीं सोचते, हमेशा चैनल बनाने का सोचते हैं। एक और भी प्रॉब्लम है कि लोगों के दिमाग में ये भी रहता है कि यार मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं, क्योंकि दस से पंद्रह आइडिया आपको हर कैटेगरी में दिमाग में रहेंगे रहेंगे, क्योंकि आदमी एक सामाजिक प्राणी है तो समाज में रहता है, तो हर कैटेगरी में दस पंद्रह टॉपिक हमेशा माइंड में रहते हैं।
बिल्कुल।
तो वो कुछ भी बिना प्लानिंग के कोई भी कैटेगरी पे अपना चैनल स्टार्ट कर देता है। बाद में जब दस पंद्रह टॉपिक खत्म हो जाते हैं ना, तब उसको प्रॉब्लम आती है। तो पहले उसको पूरी प्लानिंग करनी है कि यार मैं बिना रुके सौ वीडियो का प्लान कर सकता हूं कि नहीं कर सकता। अगर उसके दिमाग में प्लान है तो सौ वीडियो को टॉपिक्स वो लिख ले और उनमें से बीस पच्चीस वीडियो पहले शूट करे, और उसमें जब वो बीस पच्चीस वीडियो शूट करेगा उसको पहली वीडियो बनाने में कम से कम दस पंद्रह बार शूट करना पड़ेगा, क्योंकि पहली वीडियो अच्छी बन जाएगी तो बाकी के चौबीस भी बन जाएगी। उसके बाद उसे चैनल बनाना चाहिए, तब उसकी कंसिस्टेंसी ब्रेक नहीं होगी।
हम्म।
दूसरा, यूट्यूब को चाहे आप पार्ट टाइम करें या फुल टाइम करें, लेकिन प्रायोरिटी जरूर दें, क्योंकि इससे पैसा बहुत ज्यादा मिलता है। जब हम सपोज गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं, उसको इतना प्रायोरिटी देते हैं, तब कि वहां पे तो चांसेस भी नहीं है कि हमारी जॉब लगेगी नहीं लगेगी, और लग भी जाएगी तो बहुत कम पैसा मिलेगा। तो यूट्यूब से जब आप बहुत बड़ा कमाने का लक्ष्य रखते हो तो उतनी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, उतनी प्लानिंग करनी पड़ेगी और उतनी कंसिस्टेंट होकर काम भी करना पड़ेगा।
हम्म, यानी कि काफ़ी ज़्यादा इस पे मेहनत है यूट्यूब पे, और जो नए लोग हैं वो काम करेंगे तो आ, कामयाब हो सकते हैं। मतलब यहाँ पर जैसे हमने सुना है कि वन परसेंट चांसेस होते हैं या टू परसेंट चांसेस होते हैं कि यूट्यूबर्स ग्रो करते हैं या सक्सेसफुल यूट्यूबर्स होते हैं, तो 98% यूट्यूबर्स क्यों आपके ख्याल में फेल हो जाते हैं? उनके कोई दो तीन रीजंस आप बताना चाहेंगे नए यूट्यूबर्स को, ताकि वो उन चीज़ों को जो है वो दोहराए ना या उन चीज़ों को बार बार ना करें, गलतियाँ ना करें। तो कौन सी गलतियाँ आपको लगती हैं कि नए यूट्यूबर्स कर रहे हैं आज के टाइम में?
देखिए, अगर वन परसेंट यूट्यूबर भी सक्सेस होते हैं तो ये काफी बड़ा नंबर है, क्योंकि आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करोगे वहां भी वन परसेंट टू परसेंट ही लोग सक्सेस हो पाते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
सिंपल सी बात यह है कि हर कोई व्यक्ति ना तो किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए बनाए, ना डिफेंस के लिए बनाए, ना यूट्यूब के लिए बनाए, ना एक्टर बनने के लिए बनाए, ना सिंगर बनने के लिए बनाए। अगर उसको ये लगता है कि यार मैं किसी का यूट्यूब वीडियो देखता हूँ, सपोज काशिफ भाई का कोई चैनल देखता है, उसको लगता है कि यार ऐसी वीडियो तो मैं भी बना दूंगा, और वो स्टार्ट कर लेता है तो वो फंस जाता है।
हम्म।
उसको पहले अपना टैलेंट देखना होगा कि मैं जिस टॉपिक पे काम कर रहा हूँ इस पर लंबे टाइम तक काम कर पाऊंगा, क्योंकि ये कोई सौ मीटर की दौड़ तो है नहीं, पूरा मैराथन है यूट्यूब।
हम्म।
तो उसको दिमाग लगाना है कि मैं चार पांच साल काम कर सकता हूँ, क्या मैं हजार वीडियो बना सकता हूँ, क्या मेरी वीडियोज में जो स्किल मैं लोगों को प्रोवाइड करूंगा उनमें कोई ऐसी बात है जो नई है जो लोगों को अट्रैक्ट करेगी। अगर उसको इतना कॉन्फिडेंस है तभी उसे यूट्यूब पे आना चाहिए। इसके अलावा यूट्यूब पे वीडियो बनाना पहले सीखना चाहिए, ग्राफिक डिजाइनिंग सीखनी चाहिए, थंबनेल बनाना सीखना चाहिए, एसईओ बनाना सीखना चाहिए, और एक प्लानिंग बहुत बढ़िया तरीके से करनी चाहिए।
हम्म।
यूट्यूब पे आप हार्डवर्क कितना भी कर लो, लेकिन अगर आप स्मार्ट तरीके से माइंड लगा के काम नहीं करोगे तो सफल नहीं हो पाओगे। तो बाकी जो अट्ठानवे परसेंट जो सफल नहीं हो पाते वो विदाउट प्लानिंग यूट्यूब पे आ जाते किसी को देख के, और बस इसलिए वो असफल हो जाते हैं।
नहीं, बहुत बड़ी बात की है आपने कि यूट्यूब पे प्लान के साथ आए, क्योंकि जब हम भी देखते हैं कि लोग क्या समझते हैं कि शायद ख़वातीन घर की ये समझ रही होती हैं कि बस कुकिंग तो करते हैं हम लोग, उसकी वीडियो बनाएंगे, यूट्यूब पे डालेंगे, करोड़ों लाखों व्यूज़ आएंगे और हम जो है ना घर बैठे करोड़ों पति हो जाएंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा लोगों के ज़हन में है कि यार बस थोड़ा बहुत तो काम करना है, यूट्यूब पे क्या एक वीडियो ही तो डालनी है, लेकिन उसके पीछे की जो मेहनत है, उसके पीछे जो वीडियो जो बनाना है वो भी बहुत ध्यान से बनाना पड़ता है। जैसे आपने कहा एवरग्रीन वीडियोज़ आप बनाते हैं, एवरग्रीन वीडियोज़ लोगों को समझा दीजिए एक दफ़ा के सिंपल लैंग्वेज में क्या होती हैं, और अगर वीडियोस आप बनाते हैं तो उनको रैंक करना कितना मुश्किल है नए यूट्यूबर के लिए। आपके लिए तो माशाल्लाह आपका नाम है और एक चैनल की हिस्ट्री काफी अच्छी है, तो यूट्यूब उसको रैंक जल्दी करता है, लेकिन एक नया यूट्यूबर कैसे रैंक कर सकता है और एवरग्रीन वीडियोस क्या होती हैं?
तो देखिए, एवरग्रीन वीडियो वो होती है कुछ ऐसे टॉपिक्स जो कभी एक्सपायर नहीं होते, जो how to videos होती है, एजुकेशनल वीडियोस होती है, या कोई केस स्टडी हम कर रहे हैं। सपोज जैसे हम लोग टाइटैनिक का जहाज क्यों डूबा, इस पर हम एक केस स्टडी बना रहे हैं, तो एक एवरग्रीन टॉपिक है। तो एवरग्रीन टॉपिक जो एक्सपायर नहीं होगा।
हम्म
करंट अफेयर्स पे जो टॉपिक्स होते हैं वो कुछ दिन बाद नहीं देखे जाते, दो तीन दिन, चार दिन, एक हफ्ता, महीना उनकी चर्चा होती है, उसके बाद वो एक्सपायर हो जाते हैं।
बिल्कुल।
अब बात करते हैं दूसरी कि भाई नए जो यूट्यूबर हैं वो इन पे कैसे काम कर सकते हैं। तो नए यूट्यूबर को हमेशा एक ही चीज पे दिमाग लगाना है कि मुझे एवरग्रीन कंटेंट भी बनाना है और जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स है खुद की कैटेगरी से रिलेटेड वो भी बनाना है।
हम्म
दोनों बनाएंगे तो इससे क्या होगा, एवरग्रीन जो कंटेंट है वो हमेशा चलता रहेगा। उसमें से मान लो पूरे चैनल पे आपकी पांच वीडियो भी वायरल होगी, वो हमेशा चलती रहेगी और हमेशा आपको पैसा भी देती रहेगी। और जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स पर आप वीडियोस बनाएंगे उनमें से जो वीडियोस आपकी चलेगी वो नई ऑडियंस तक पहुंचेगी, तो आपका चैनल ग्रो करेगा। अब बात करते हैं रैंकिंग की। तो एक चीज तो हमेशा सोचनी है कि यूट्यूब पे जिसने भी शुरू किया है उसने जीरो से शुरू किया है, तो अगर कोई नया यूट्यूबर शुरू करेगा वो भी जीरो से करेगा, कोई स्टैब्लिश यूट्यूबर पहले से उसने भी जीरो से शुरू किया है। तो कभी भी जब आप एक नया चैनल जीरो से शुरू करते हैं तो आप अपनी कैटेगरी के किसी मशहूर जो यूट्यूबर है उससे कभी कंपेयर ना करें, क्योंकि अगर आप उससे कंपेयर करने लग जाएंगे तो आपको निराशा होगी, क्योंकि जिससे आप कंपेयर कर रहे हैं उसका रिजल्ट आपको दिखाई दे रहा है और आप जो स्टार्ट कर रहे हैं आपकी सिर्फ स्टार्टिंग है।
बिल्कुल। हम्म
तो किसी के स्टार्टिंग को किसी के रिजल्ट से हम कंपेयर नहीं कर सकते। सिंपल सा दिमाग लगाना कि उसने भी जीरो से शुरू किया था, मैं भी कर रहा हूं और उससे मुझे अच्छा कंटेंट बनाना है। अगर आपको लगता है कि पांच यूट्यूबर आपकी कैटेगरी के ज्यादा अच्छे स्टैब्लिश है, उनकी वीडियोस को लोग ज्यादा देखते हैं, तो आपको जो छठी वीडियो बनानी है अपनी, यानी कि आप छठे यूट्यूबर हैं, जब आप शुरू करें तो उनसे अच्छा वीडियो बनाएं और रैंकिंग के लिए आप एसईओ थोड़ा सा अच्छा करें।
हम्म
अगर आप कीवर्ड वाली वीडियोस बना रहे हैं, एसईओ वीडियो बना रहे हैं, how to video बना रहे हैं, और थोड़ा सा पेशेंस जरूर रखें पैशन के साथ साथ, फिर आप हंड्रेड परसेंट सफल हो जाएंगे।
हम्म यानी कि पेशेंस जो है वो यूट्यूब पे बहुत लाजमी है। बहुत जल्दी ग्रोथ के लिए लोग भाग रहे होते हैं तो वो चीज़ कहीं पे अनसक्सेसफुल यूट्यूबर में भी ले जाती है कि जल्दी जल्दी बस ग्रो करना है, वो हो नहीं पाता उनसे। अच्छा योगी भाई, आप चूंकि पचास वीडियोस जैसे आपने एक रेफरेंस दिया, उसी से बात को लेके आगे बढ़ूंगा कि आप अपनी वीडियोस को कंटेंट जो है वो किस तरह से फाइंड करते हैं, नए यूट्यूबर्स किस तरह से करें, मैं किस तरह से करूँ, आप किस तरह से करते हैं, ये हमें थोड़ा सा बताएं कि इतना कॉन्टेंट माशाल्लाह निकालते कैसे हैं। मतलब टीम तो आपने रखी होगी, लेकिन ज़ाहिर है गाइडेंस तो आपकी ही होगी, आप ही उनको समझाते होंगे कि यार ऐसे ऐसे आपने फाइंड करना है। तो कंटेंट फाइंडिंग पे थोड़ा सा हमें बताएं कि इतना ज्यादा कंटेंट एक ऐसी निश पे जैसे यूट्यूब है या कोई भी निश हो, जहां पर जो है वो माशाल्लाह से आपने पिछले पाँच छः सालों में लोगों को सिखाया है, तो अब नया कंटेंट कैसे निकालते हैं और इसके पीछे आपका क्या जो है वो मेहनत होती है?
तो देखिए दो चीज़ें हैं, ट्रेंडिंग टॉपिक के लिए मैं खुद हमेशा बहुत अपडेट रहता हूँ, तो उससे मुझे ट्रेंडिंग टॉपिक मिल जाते हैं।
हम्म
हालांकि अभी मैं ऑफिशियल यूट्यूब का वीडियो कंट्रीब्यूटर हूँ और इंडिया को रिप्रेजेंट अभी ग्लोबली मैं लंदन जाके भी करके आया हूँ, तो ऑफिशियल अपडेट मुझे ऑफिशियल मिल जाती है।
बिल्कुल। हम्म
पहले लेकिन मैं खुद से अपडेट रहता था, क्योंकि मैं सुबह उठते ही सबसे पहले ऑनलाइन मल्टीपल न्यूज़पेपर रीड करता हूँ, जिससे मुझे ट्रेंडिंग जो टॉपिक्स होते हैं, करंट अफेयर्स, वो पता चलते रहते हैं।
ठीक है।
अब एवरग्रीन की बात कर लेते हैं, तो जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ मैं हमेशा कंटेंट के बारे में सोचता रहता हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि एक यूट्यूबर कभी पार्ट टाइम और फुल टाइम नहीं होता, 24 घंटे जॉब पे रहता है, उसका माइंड हमेशा जॉब पे ही रहता है। तो जब मैं ट्रैवल करता हूँ, मान लो मैं फ्लाइट में हूँ, अब फ्लाइट में नेटवर्क तो है नहीं, तो मैं सोचता रहता हूँ कि कोई कंटेंट हम बना सकते हैं, ये वाला कंटेंट बन सकता है, और उसके पॉइंटर्स को मैं अपने नोट पैड पे लिखता रहता हूँ।
हम्म।
अब मैं जैसे पूरा का पूरा लिख लिया, अब लिखने के बाद जैसे मेरे को नेटवर्क मिलता है मैं उस पर थोड़ा रिसर्च करता हूँ। जैसे कुछ नॉलेज तो मेरे को अभी खुद ही हो गई है, कुछ मैं खुद से रिसर्च करता हूँ और रिसर्च करके वेरीफाई करता हूँ।
हम्म।
मैं बिना वेरीफाई करे कोई भी कंटेंट नहीं बनाता। और जब वेरीफाई करने के बाद जब कंटेंट मेरा रेडी हो जाता है, मैं कभी स्क्रिप्ट नहीं लिखता, क्योंकि मैं बहुत टाइम से काम कर रहा हूँ। इवन मैं आपको बता दूं 96 से मैं स्टेज स्पीकर रहा हूं, तो मुझे स्क्रिप्ट बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन मैं पॉइंटर्स लिख लेता हूं और माइंड में एक बार बैठा लेता हूं कि हाँ मुझे इस पॉइंट पर यह बोलना है।
हम्म।
जब मेरे पॉइंटर्स क्लियर हो जाते हैं उसके बाद मैं शूट करता हूं और उसके बाद टीम का काम होता है, यानी कि टॉपिक क्या है, उस पर कैसे बोलना है, क्या बोलना है, पॉइंटर्स क्या है, ये मैं खुद से ही फाइंड करता हूं।
ये आपका ही। हम्म बिल्कुल ठीक है, यानी कि मेहनत तो आज भी आप उतनी ही कर रहे हैं, ये कह सकते हैं कि जो कंटेंट फाइंड करना है उस पर सारी रिसर्च और सारी मेहनत आपकी ही होती है। अच्छा योगी भाई, थोड़ा सा मुझे ये बताएं कि एक नया यूट्यूबर जब आता है, क्योंकि हमारा ज़्यादा फोकस इसलिए नए यूट्यूबर्स पे भी है, आ, मैं आपसे ये भी जानना इसीलिए चाह रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादातर यूट्यूबर्स जो हमें देख रहे होते हैं वो अभी यूट्यूब की फील्ड के अंदर काम कर रहे होते हैं और ग्रो करने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो क्या वो सारी चीज़ें जो एक लैपटॉप पीसी से आप करते होंगे वो सारी चीज़ें क्या मोबाइल से एक नया यूट्यूबर कर सकता है? अगर कर सकता है तो किस तरह से पॉसिबल है? क्योंकि बहुत से लोगों के पास अभी इतना पैसा नहीं है कि वो पीसी अच्छा ले सकें, उस पर एडोब प्रीमियर पे एडिट कर सकें, तो मोबाइल से कैसे हम ये सारा मैनेज कर सकते हैं और कर सकते हैं या नहीं कर सकते भी मुझे बताएं, और अगर अगर कर सकते हैं तो कैसे?
तो जैसा कि मैंने बताया कि हर कोई यूट्यूबर जीरो से स्टार्ट करता है, तो मैंने भी जीरो से स्टार्ट किया था और मेरे पास तो थ्री जी फोन था, दस हज़ार रुपये का फ़ोन था और उसी से मैंने स्टार्ट किया था।
हम्म अच्छा।
एम आई का फ़ोन आता था, शायोमी का, दस हज़ार का एक कुछ रेडमी नोट टू करके कुछ ऐसा था, उससे स्टार्ट किया था। तो मोबाइल से स्टार्ट किया जा सकता है। और आज के टाइम में तो जो मोबाइल है वो बहुत ही अच्छे अच्छे आने लग गए। हमारे टाइम में जो मोबाइल था वो तेरह मेगापिक्सल का कैमरा उसका हुआ करता था, अब तो चौंसठ मेगापिक्सल, hundred megapixel, two hundred megapixel आ रहे हैं।
बिल्कुल, अब तो काफ़ी ज़्यादा, हाँ काफ़ी ज़्यादा ऊपर चले हैं, बिल्कुल ऐसे ही।
तो बिल्कुल बिल्कुल मोबाइल से आप इजीली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आप मोबाइल से अच्छा शूट कर सकते हैं, एडिट भी मोबाइल से कर सकते हैं, बहुत सारी एप्लीकेशन है, आप थंबनेल मोबाइल से बना सकते हैं। इवन यूट्यूब खुद भी अपने वाइट स्टूडियो को इतना ज़्यादा इंप्रूव कर चुका है कि आप उस पर सारा कुछ मैनेज कर सकते हैं, आपको कहीं भी कुछ भी जाने की जरूरत नहीं है। और आप अच्छे खासे, मैं तो एक लाख सब्सक्राइबर भी मैंने मोबाइल से ही किए थे। जब एक लाख सब्सक्राइबर मेरे हो गए थे, हाँ मैंने मोबाइल से किए थे।
एक लाख सब्सक्राइबर्स।
उसके बाद मैंने जब मेरा सिल्वर प्ले बटन भी आ गया, एक लाख पंद्रह हजार के आसपास हो गए थे, उसके बाद मैंने कैमरा लिया था। और कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कैमरा तो मतलब आप क्या है कि जैसे ये जो इक्विपमेंट है ना, ये ऐसा नहीं है कि इक्विपमेंट नहीं होंगे तो मैं अच्छा कंटेंट नहीं बना पाऊंगा, क्योंकि जो मेरी नॉलेज है और जो मेरी प्रेजेंटेशन है उसके सामने ना तो कैमरा कोई मायने रखता है ना कोई मोबाइल मायने रखता है।
हम्म
कैमरा वगैरह सेटअप वगैरह हम इसलिए खरीद लेते हैं क्योंकि हम जब काम कर रहे हो तो हमें भी कुछ इंप्रूव करना होता है, कुछ एक ना अंदर रहता है कि यार थोड़ा बहुत पैसा कमा लिया, थोड़ा इंप्रूव करेंगे।
हम्म
और ऑडियंस को भी एक ये रहता है ना कि भाई अब तो तुम इतना अच्छा कर रहे हो, थोड़ा थोड़ा इंप्रूव करो, तो उनको एक नयापन मिलता रहे, बस इसलिए इक्विपमेंट हमने लिए।
बिल्कुल।
बाकी मोबाइल से आप बहुत अच्छा चैनल खड़ा कर सकते हैं, बस आपकी प्लानिंग बढ़िया होनी चाहिए और आपका डेडिकेशन बहुत कमाल का होना चाहिए।
ठीक है, हमने ये यूट्यूब के हवाले से तो आपसे काफ़ी ज़्यादा सीख भी लिया है, काफ़ी ज़्यादा बातें कर ली हैं। अब हम थोड़ा सा पाकिस्तान और इंडिया को लेके चलते हैं। इंडिया में बताएं इस टाइम जो है वो थोड़ा सा मुझे आ, मौसम के बारे में बताएं, ये बताएं कि किस तरह का वहाँ पे क्रेज़ है यूट्यूबर्स का, यूट्यूबर्स लोग बनना चाह रहे हैं तो कितना क्रेज़ है। अगर हम गवर्नमेंट जॉब्स को लेके चलते हैं और यूट्यूबर्स को लेके चलते हैं तो इसमें कितना लोग आ, किस तरह का क्रेज़ है वहाँ पे। और दूसरा मुझे थोड़ा सा वहाँ के अभी मौसम का भी ज़रूर बताएं कि किस तरह की कंडीशन है वहाँ पे, वेदर कैसा है अभी।
तो अभी अगर बात करें, मैं नॉर्थ इंडिया में रहता हूँ तो नॉर्थ इंडिया में अभी काफ़ी सर्दी है।
हम्म
अगर कोस्टल एरिया की बात करें तो कोस्टल एरिया में तो मौसम नॉर्मली रहता है 25 से 30 डिग्री। बाकी पूरे इंडिया में फिलहाल सर्दी है। पाकिस्तान के जैसे ही सर्दी होती है, यहाँ भी सर्दी होती है, वहाँ गर्मी होती है, यहाँ भी गर्मी होती है। यूट्यूब की जहाँ तक बात है तो अगर आज से हम 3-4 साल पहले चले तो सिटी के लोग बहुत ज़्यादा यूट्यूबर बनते थे। विलेज में फिर भी लोग समझते थे कि गाँव के लोग कि नहीं भाई गवर्नमेंट जॉब कर लेना, यूट्यूबर नहीं बनना है। लेकिन अभी क्या है कि यूट्यूबर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो गए और टेलीविज़न पे आने लग गए, सीरियल्स में आने लग गए, और गांव के जो लोग हैं वो भी अब इंटरनेट यूज़ करने लग गए, क्योंकि हमारे यहाँ जियो ने जगह जगह इंटरनेट बहुत ही सस्ते में पहुंचा दिया। तो गाँव में भी अब बहुत ज़्यादा क्रेज़ हो गया। इवन अब गाँव से भी लोग यूट्यूबर बन रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। और गाँव कई तो ऐसे भी गाँव हैं कि 90% लोग यूट्यूबर हैं वहाँ पर। तो अभी हमारे इंडिया में बहुत तगड़ा क्रेज़ है यूट्यूब का, और यूट्यूब के इवेंट भी इंडिया में होते रहते हैं बहुत ज़्यादा। तो लोगों को एक बहुत ज़्यादा इतना क्रेज हो गया कि आप छोटे से छोटे गाँव में भी जाओगे वहाँ भी आपको यूट्यूबर मिल जाएंगे।
हम्म
और यूट्यूब को लेकर बहुत अच्छा क्रेज़ है, बहुत तगड़ा क्रेज़ है। इवन कोई यूट्यूबर अगर मीटअप करता है तो बहुत ज़्यादा ही भीड़ हो जाती है, मतलब मीटअप करना भी मुश्किल हो जाता है।
बिल्कुल
मैंने भी 2019 में दिल्ली कनाट प्लेस पे एक ओपन मीटअप करा था तो ह्यूज क्राउड आ गया था, बहुत ह्यूज क्राउड था। तो बहुत ज़बरदस्त क्रेज़ है इंडिया में।
बिल्कुल, मैंने देखे था आपका वो व्लॉग। हम्म तो मतलब काफ़ी ज़्यादा लोग बनना चाह रहे हैं यूट्यूबर्स। अच्छा, यूट्यूबर्स बनना चाह रहे हैं आ, पाकिस्तान में भी इसी तरह से, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, पाकिस्तान में भी यही क्रेज़ है लोगों के दरमियान और काफ़ी यूथ जो है, जो नए नौजवान लड़के लड़कियां वो यूट्यूब की तरफ ज़्यादा उनका रुझान है और वो बनना चाह रहे हैं। लेकिन अब चूंकि आपको पता है कि लॉन्ग वीडियोज़ का तो दो हज़ार बीस तक तो बिल्कुल इक्कीस तक कह लें कि क्रेज़ था बहुत ज़्यादा, लेकिन उसके बाद शॉर्ट्स आ गए, तो अब लोग डिवाइड हो गए हैं कि लॉन्ग पे भी जा रहे हैं, शॉर्ट्स पे भी जा रहे हैं, दोनों अपना अपना लोग, कुछ लोग लॉन्ग वीडियोज़ बनाते हैं, कुछ लोग शॉर्ट्स की तरफ ज़्यादा रुजू करते हैं क्योंकि शॉर्ट्स में उनको लगता है शायद व्यूवरशिप ज़्यादा है, सब्सक्राइबर्स बड़ी जल्दी मिलते हैं, silver play button, golden play button, even के डायमंड प्ले बटन भी बड़ी जल्दी आ जाता है शॉर्ट्स वालों का। तो आप मुझे बताएं कि इसमें क्या डिफरेंस है, शॉर्ट्स बनाएं या लॉन्ग बनाएं, आपका क्या परसेप्शन है, आप किसको लाइक करते हैं और क्या बनाना चाहिए लोगों को, और अगर शॉर्ट्स में जाएं तो क्यों जाएं, लॉन्ग में जाएं तो किस वजह से लॉन्ग को स्टार्ट करें?
तो जैसा कि अभी मैं लंदन गया था, हमारी ऑफिशियल कॉन्फ्रेंस थी, वहाँ भी मैंने ये सवाल पे काफ़ी डिस्कस किया था।
मैं अभी यही कहूँगा कि आने वाला टाइम मल्टी फॉर्मेट का है। लोग शॉर्ट्स भी देखेंगे, लॉन्ग वीडियो भी देखेंगे। देखिए, जिन्हें कुछ सीखना है वो लॉन्ग वीडियो से सीखेंगे, शॉर्ट्स से कभी कोई कुछ सीख नहीं सकता।
बिल्कुल।
शॉर्ट्स एक तरीके से आप इसको एंटरटेनमेंट की तरह कह सकते हैं या एक तरीके से ना एडिक्शन कह सकते हैं कि लोगों को स्वाइप अप करके कुछ ना कुछ देखना ही देखना है। तो जब मल्टी फॉर्मेट का जमाना आने वाले टाइम में, तो हमको मल्टी फॉर्मेट पे काम करना चाहिए। हमें शॉर्ट्स भी बनाना चाहिए, लॉन्ग भी बनाना चाहिए, दोनों का एल्गोरिदम अलग अलग है। और डेफिनेटली अगर पैसे की बात है तो पैसा आपको हमेशा लॉन्ग वीडियो में ज़्यादा मिलेगा। रीच भले ही शॉर्ट्स वीडियो में ज़्यादा मिल जाए, आपको सिल्वर प्ले बटन मिल जाए, गोल्डन प्ले बटन मिल जाए, लेकिन पैसा हमेशा लॉन्ग वीडियो में ही ज़्यादा मिलेगा। शॉर्ट्स पे एक और चीज़ बताता हूँ कि शॉर्ट्स जैसे कि अभी तो मोनेटाइज भी हो गया हमारे इंडिया में, तो पाकिस्तान का मुझे नहीं पता है, और तो मोनेटाइजेशन में, अच्छा पाकिस्तान में भी मोनेटाइज हो गया।
बिल्कुल। बिल्कुल, पाकिस्तान में भी है। हम्म।
तो इसमें क्या चीज़ है कि जैसे लॉन्ग वीडियो में जो मोनेटाइजेशन था वो काफी टाइम से चलता हुआ आ रहा था, तो एडवर्टाइजर भी वहां पे अच्छे खासे एडवर्टीजमेंट यूट्यूब को देते हैं और हमें अच्छा खासा रेवेन्यू मिल जाता है। लेकिन शॉर्ट्स में जो एडवर्टीजमेंट आते हैं वो अभी अर्ली स्टेज पर है, तो एडवर्टाइजर भी अभी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं शॉर्ट्स पे एडवर्टाइज देने के लिए। तो आने वाले टाइम में शॉर्ट्स पे भी अच्छा रेवेन्यू मिलेगा और लॉन्ग पे भी मिलेगा। तो सिंपल सी बात है कि मल्टी फॉर्मेट हमको मिला हुआ है फ्री में, मल्टी फॉर्मेट पे हम काम भी कर सकते हैं, तो दोनों ही फॉर्मेट पे काम करना चाहिए और दोनों का ही प्रॉफिट उठाना चाहिए।
ठीक है योगी भाई, बिल्कुल दोनों पे काम करना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा मुझे ये भी बता दें कि एक ही चैनल पे दोनों आ, काम करें या फिर अलग अलग चैनल बनाने चाहिए शॉर्ट्स और लॉन्ग के लिए?
तो देखिए, चाहे तो आप अलग भी बना सकते हैं और एक भी बना सकते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
लेकिन अगर आप एक चीज हमेशा ध्यान रखें कि अगर आपको ये लगता है कि भाई मैं एक चैनल पे दोनों डालूंगा और शॉर्ट्स से क्या होगा कि आपकी रीच बहुत ज्यादा जल्दी बढ़ेगी, लेकिन उस वो शॉर्ट्स की ऑडियंस रहेगी, अब वो लॉन्ग वीडियो में जो कन्वर्ट होगी वो थोड़ी कम रहेगी। तो आपको ये निराशा कई बार हो सकती है कि यार मेरे शॉर्ट्स पर तो एक मिलियन व्यूज आ जाते हैं, बट लॉन्ग वीडियो पे पचास हजार व्यूज आते हैं। अगर आप इसके लिए माइंड से बिल्कुल एग्री है तब तो आप एक ही चैनल पे दोनों चीजें डाल दें, और आपको लगता है नहीं यार ऐसा नहीं होना चाहिए कि सब्सक्राइबर तो दस मिलियन दिखे और लॉन्ग वीडियो पे सिर्फ दस हजार व्यूज आए, तो फिर आपको दोनों अलग अलग सेपरेट चैनल बना लेने चाहिए। बस और कुछ भी नहीं है, दोनों एक पे भी बना सकते हैं आप, अलग अलग पे भी बना सकते हैं, लेकिन काम हमेशा मल्टी फॉर्मेट पे करें, क्योंकि आने वाले टाइम में जब कोई ब्रांड आपसे कॉन्टैक्ट करेगा तो आप उसको बता सकते हैं कि भाई हम शॉर्ट्स भी बनाते हैं, लॉन्ग भी बनाते हैं, आपको जिस फॉर्मेट में डील करनी है आप उस फॉर्मेट में कर सकते हैं, तो आपके पास दोनों ऑप्शन रहेंगे।
हम्म। ठीक है, बिल्कुल योगी भाई आ, समझ में आ गया। अब मैं आपसे ना थोड़ा सा आपके लिहाज से आ, कह लें कि एक थोड़ा सा क्वेश्चन एक ऐसा करने वाला हूँ कि आप मुझे इसका आंसर देंगे खुद ही। अगर मैं कहूँ आपको यूट्यूब वर्सेस मनी, तो आप किसको चूज करेंगे? यूट्यूब को चूज करेंगे या फिर पैसे को चूज करेंगे?
तो यार ये तो मतलब क्वेश्चन ही ऐसा हो गया, यूट्यूब और मनी तो एक ही चीज हो गई, मतलब यूट्यूब पे तो <laughs> मनी है ही है, तो मनी को अगर चूज करूंगा तो मनी मुझे फ्री में तो कहीं मिलेगी नहीं, उसके लिए कुछ काम करना पड़ेगा, और यूट्यूब से अच्छा तो क्या ही काम हो सकता है।
<laughs> बिल्कुल। हम्म। <laughs> ठीक है। हम्म। हाँ नहीं, आपने बहुत ऐसा आंसर दे दिया कि डिप्लोमेटिक सा, ताकि दोनों चीजें, हाँ ठीक है, आ, बिल्कुल समझ में आ गया। अच्छा, मुझे थोड़ा सा ये बताएं कि इंडिया और पाकिस्तान को, जैसे आपको पता है कि काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिक्स के अंदर तो ये चीज़ रहती ही है, काफ़ी ज़्यादा मीडिया के अंदर वॉर्स होती हैं, लेकिन जो है वो अगर हम रियल लाइफ में देखें तो मेरे जितने इंडियन जितने उनसे भी बात हुई है बहुत अच्छे लोग हैं।
एग्जैक्टली।
तो इंडिया और पाकिस्तान के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप पाकिस्तानी लोगों को आप देखते हैं यूट्यूब पे, या फिर आप कभी किसी से बात हुई हो या कोई भी आपका कभी भी कोई इंटरेक्शन हुआ तो कैसा आपने पाया, या क्या आपका परसेप्शन है, या क्या आप कहना चाहेंगे पाकिस्तान के बारे में?
तो देखिए मैं उस मेंटालिटी का आदमी हूँ कि मैं सब जगह से नॉलेज ले लेता हूँ। और पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान का जैम टीवी चैनल है, वो मैं काफ़ी देखता हूँ।
हम्म। हम्म।
और एक तैमूर परदेसी भाई हैं, उनको भी मैं कभी-कभी पहले देखा करता था, आज भी देख लेता हूँ। और भी अगर मुझे पाकिस्तान का कोई भी चैनल मिलता है मैं देख लेता हूँ। पाकिस्तान के अलावा और भी किसी कंट्री का मिलता है मैं वो भी देख लेता हूँ। और मैं देश दुनिया में घूमता हूँ और देश दुनिया में घूम के मुझे एक चीज़ समझ में आई कि पॉलिटिक्स में कुछ भी चलता रहे, मीडिया में कुछ भी चलता रहे, लेकिन जो आम आदमी है ना उसको तो सरहदें चाहिए ही नहीं। आम आदमी तो चाहता है कि भाई मेरे पास ना कोई पासपोर्ट हो, ना कोई वीजा लगाना पड़े और मैं जब चाहूँ पूरी दुनिया में कहीं भी घूम सकूं।
बिल्कुल
तो ये जो सरहद है ना, ये आम आदमी को ना शुरू से कभी चाहिए थी और ना कभी भविष्य में चाहिए।
ऐसा ही है।
ये सब पॉलिटिक्स का खेल है। इसलिए मैं पूरी दुनिया में घुमा, मुझे हर तरह के हर जगह के आदमी अच्छे लगे।
हम्म।
बाकी अच्छे बुरे लोग हर जगह होते हैं, वो इंडिया में भी है, पाकिस्तान में भी है, और भी किसी कंट्री में, आपके मोहल्ले में भी होंगे, आपकी सिटी में भी होंगे। बट ऐसे किसी और कंट्री में जब जाते हैं तो बल्कि बहुत अच्छे से वो वेलकम करते हैं। हमारे यहाँ पे कोई दूसरे कंट्री से तो हम भी वेलकम करते हैं।
बिल्कुल ऐसे।
तो सिंपल सी बात है, आम आदमी को सरहदें चाहिए ही नहीं।
हम्म, ठीक है योगी भाई, आ, आपकी बात बिल्कुल आ, मैं समझ गया। थैंक यू सो मच, आपने हमें इतना ज़्यादा टाइम दिया और जो जो क्वेश्चंस थे मेरे आ, जो मैंने आ, लोगों से पूछे थे कि, कि हमने क्या पूछना है योगी भाई से बताएं, और जो कुछ मैंने आपसे पूछना था सारी चीज़ें हमने कवर अप कर ली हैं। कोई भी आप मैसेज देना चाहें आ, पाकिस्तानी ऑडियंस को, चूँकि आपको ज़्यादा अभी पाकिस्तान से देख रहे हैं, आ, तो कोई भी आप एक मैसेज देना चाहें, कुछ भी कहना चाहें तो आप कह सकते हैं, फिर इंशाल्लाह हम इस podcast का जो है वो एंड करते हैं।
तो मैं पाकिस्तानी अवाम को एक ही बात कहना चाहूँगा कि देखिए, पाकिस्तान और हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स में चाहे कुछ भी हो, और हम सब एक ही हैं। और मुझे बहुत अच्छे से पता है कि मैं भी अब जब देखता हूँ तो मेरे पास बहुत सारे पाकिस्तान से मैसेजेस आते हैं, कमेंट्स आते हैं, और मैंने कई पाकिस्तान के चैनल्स भी देखे हैं, वहाँ पे इंडिया से भी बहुत लोग कमेंट करते हैं। तो बस एक दूसरे को सपोर्ट करो, जैसे काशिफ भाई ने आज ये शुरुआत करी है कि इंडिया में जो है कोलैब कर रहे हैं, तो इस तरीके से मैं तो चाहता हूँ कि आने वाले टाइम में पाकिस्तानी क्रिएटर्स और इंडियन क्रिएटर्स के ज़्यादा से ज़्यादा कोलैब हो। इससे क्या होगा, ऑडियंस भी एक दूसरे को जानने की कोशिश करेगी। आज तो चलो हम टेक पे बात कर रहे हैं, या फिर और किसी कैटेगरी के जब यूट्यूबर्स या क्रिएटर्स जब कोलैब करेंगे तो कल्चरल बातें भी डिस्कस होंगी और भी पॉलिटिक्स की बातें भी डिस्कस होंगी, तो एक अच्छा माहौल बनेगा। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि बिल्कुल इंडिया को जो कंटेंट है, इंडिया के कंटेंट को आप देखिए, हम आपके कंटेंट को देखते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके एक दूसरे से कोलैब करिए, इसी से एक सौहार्दपूर्ण माहौल बनेगा।
Thank you so much Yogi भाई, आप आए, और thank you so much audience. आप लोगों को उम्मीद है कि बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। लाइक कर दें इस podcast को और उसके बाद कमेंट करें कि नेक्स्ट कौन से इंडियन यूट्यूबर्स होने चाहिए या फॉरेनर यूट्यूबर्स होने चाहिए जिनके साथ हम podcast करें। इंशाअल्लाह ताला मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।